Hello everyone, welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी का current affairs के हमारे एक न्यू वीकली प्रोग्राम में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs के मुद्दों को। तो सबसे पहले जो हमें मुद्दा डिस्कस करना है वो है जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी को लेकर। समझते हैं आखिर ये मुद्दा क्या है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि दिसंबर 2022 में India को जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी प्रोवाइड की जानी है, जो कि कंटिन्यू रहेगी वन ईयर के लिए नवंबर 2023 तक। अब इस पूरे ही ड्यूरेशन में India के सामने क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे उन्हें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए, जो जी ट्वेंटी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। 2020 में ही यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन है, निम्नलिखित चार कंट्रीज में से कौन सी कंट्री जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं। ठीक है, अब इसका आंसर क्या है ये तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको मैपिंग करा देता हूं जी ट्वेंटी कंट्रीज की। तो देखिए, इसको याद करने का ना सिंपल फॉर्मूला है। आप कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट छोटे छोटे ग्रुपिंग्स को याद कर लें, आपका जी ट्वेंटी अपने आप कंप्लीट हो जाएगा। जैसे एक बहुत ही फेमस ग्रुपिंग आपने सुनी होगी पी फाइव। अब पी फाइव क्या है? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर। इनके नाम आपको जरूर पता होने चाहिए, और अगर आपको इनके नाम पता है तो जी ट्वेंटी के पांच मेंबर्स आपने आसानी से याद कर लिए। इनमें कौन-कौन आते हैं? यूएस आता है इसमें, उसके बाद यहां पर UK, France, Russia and China, ये पांच कंट्रीज इसमें शामिल होती हैं। इसके बाद आपने एक इमर्जिंग इकोनॉमीज का ग्रुप जरूर सुना होगा, ब्रिक्स। ठीक है, देखिए जी ट्वेंटी जो है वो अल्टीमेटली वर्ल्ड की इमर्जिंग इकोनॉमीज का एक ग्रुप है जो कि टोटल वर्ल्ड के जीडीपी का 80% कंट्रीब्यूट करता है। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में आप रीजनल इमर्जिंग इकोनॉमीज के ग्रुप को तो इसमें शामिल करेंगे ही करेंगे, है ना। तो यहां बी से क्या है? बी से ब्राजील है, आप यहां पे देखें। उसके बाद आर से रशिया को हम पहले ही मार्क कर चुके हैं। आई से यहां पर क्या है? आई से India है, इसको यहां मार्क करिए। उसके बाद चाइना हम पहले से देख चुके हैं, और एस से साउथ अफ्रीका है जो कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एकमात्र कंट्री है जो कि जी ट्वेंटी की मेंबर बनी हुई है। उसके बाद आप कुछ मेजर कंट्रीज को देखिए जो कि यूएस के पास हैं, जैसे कनाडा और मैक्सिको। ब्राजील के पास आप एक इंपॉर्टेंट कंट्री को देखें, अर्जेंटीना। इसके बाद दो मेजर इकोनॉमी हैं यूरोप में जिनको आप बिल्कुल नहीं भूल सकते, इसमें इटली और जर्मनी के नाम आते हैं। उसके थोड़ा ईस्ट में आप देखेंगे तो टर्की आपको यहाँ देखने को मिलेगा। Then Arabic world में आपको एक कंट्री यहाँ पे मिलती है, सऊदी अरेबिया। उसके बाद अमेरिका के कुछ अलाइज हैं जैसे Japan, South Korea and Australia, और साथ में एक और कंट्री यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, इंडोनेशिया। अब जब आप इन कंट्रीज को काउंट करेंगे तो ये बनती हैं टोटल 19 कंट्रीज। ठीक है, अब आप बोलेंगे सर आप तो जी ट्वेंटी बता रहे थे, ये तो 19 बन रही है। देखिए अगर इन 19 कंट्रीज में आप एक यूनियन को जोड़ दें, यूरोपियन यूनियन, तो ये मिलकर अब बन जाते हैं जी ट्वेंटी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा जी ट्वेंटी। इसके अलावा यहाँ कुछ गेस्ट कंट्रीज को भी आप मार्क कर सकते हैं, जैसे नॉर्वे हो गया, नीदरलैंड हो गया, उसके बाद स्पेन हो गया, वियतनाम हो गया, सिंगापुर हो गया, गुयाना हो गया, तो आप इनको यहाँ पे, आ, मार्क कर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं बैकग्राउंड की कि इसको आखिर सेटअप कब किया गया था। तो जी ट्वेंटी को हमने 1999 में फॉर्म किया था, लेकिन इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन अचानक से नहीं बनता है, जरूर इसका कुछ बैकग्राउंड रहा होगा। तो देखिए अल्टीमेटली हुआ क्या था, जो नाइनटीन नाइंटीज़ का डिकेड था उसमें बहुत सारे फाइनेंशियल क्राइसिस देखे गए थे। ठीक है, फाइनेंशियल क्राइसिस देखे गए थे यहाँ पे, और इसमें से एक क्राइसिस इंपॉर्टेंट है और वो है साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज का क्राइसिस। यहाँ पर हुआ क्या था, साउथ ईस्ट एशियन कंट्री की जो करेंसी है उसका डिवैल्यूएशन होने लगा था, उन करेंसी की वैल्यू कम होने लगी थी। और जब भी किसी कंट्री की मुद्रा का अवमूल्यन होता है तो ऐसी कंडीशन में उस कंट्री में इंपोर्ट की जो लागत है वो बढ़ जाती है। ठीक है, अब इंपोर्ट की लागत को आप ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजिए अगर आपको ऑयल खरीदना है और ऑयल के लिए आप पहले पचास रुपए पे कर रहे हैं, तो अब आपको उसी ऑयल को खरीदने के लिए हंड्रेड रुपीज पे करने पड़ेंगे। ये डिवैल्यूएशन का इंपैक्ट होता है। अब जब देखिए इंपोर्ट आपका महँगा हो जाता है, आपके लिए क्रूड ऑयल महँगा हो जाएगा और ऑयल के बिना आप कोई प्रोडक्शन नहीं कर पाएँगे, तो इस ऑयल का प्राइस आपको प्रोडक्शन में लागत के रूप में देखने को मिलेगा। ठीक है, जो आपके प्रोडक्ट हैं वो महँगे हो जाएँगे। अब प्रोडक्ट महँगे होंगे तो ऐसी कंडीशन में लोग उन प्रोडक्ट को खरीदेंगे नहीं और धीरे-धीरे कंपनी अपने प्रोडक्शन को डाउन कर देगी और आपकी जो ग्रोथ है वो ग्रोथ कम हो जाएगी। ठीक है, ग्रोथ में स्लो डाउन हो जाएगा। अब यहाँ पर ये जो इंपैक्ट है साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज का, वो केवल यहीं तक सीमित नहीं रहा, ये पहुँच गया धीरे-धीरे रशिया तक, और रशिया के बाद कहीं ना कहीं ये पूरे वर्ल्ड को इंपैक्ट करने लगा। इसीलिए हमें एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत पड़ी जो इस प्रकार के फाइनेंशियल क्राइसिस को रोक सकते थे। ठीक है, अब अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें, देखिए ऑब्जेक्टिव आप आराम से समझ सकते हैं क्योंकि आपने कंटेक्स्ट को समझ लिया है। तो ऑब्जेक्टिव में सबसे पहला क्या रहेगा, सबसे पहला ऑब्जेक्टिव रहेगा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को बनाए रखना। ठीक है, और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हम कहां बनाएँगे, ग्लोबल लेवल पे, मतलब वर्ल्ड के लेवल पे। उसके बाद दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, to prevent future financial crisis. ठीक है, तो फ्यूचर में जो ऐसे फाइनेंशियल क्राइसिस हैं वो ना हो, इनसे हमें बचाना है। तीसरी चीज यहां पर क्या रहेगी, आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा इंक्लूसिव ग्रोथ और साथ में सस्टेनेबल ग्रोथ।
ठीक है, अब देखिए इसके मतलब क्या होते हैं। इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब होता है जब भी आप ग्रोथ करें तो उसमें Society के सभी सेक्शन को शामिल करें। सस्टेनेबल ग्रोथ का मतलब है आपकी जो ग्रोथ है वो एक अच्छे लेवल पर चलनी चाहिए और वो सस्टेन करनी चाहिए लंबे समय तक। ऐसा नहीं है कि आज इकोनॉमी ग्रो कर रही है कल को उसमें स्लो डाउन आ जाए, इस तरीके से आपकी इकोनॉमी नहीं चलनी चाहिए। उसके बाद अगला जो फोकस इनका रहेगा वो रहेगा विमेन एम्पावरमेंट पर। अब विमेन एम्पावरमेंट यहां पर क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, अगर आप इंक्लूसिव ग्रोथ करना चाहते हैं, सस्टेनेबल ग्रोथ करना चाहते हैं, तो क्या ये महिलाओं के बिना पॉसिबल है? आंसर इज नो, क्योंकि महिलाओं का एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन होता है आपकी इकोनॉमी में। ठीक है, तो इसका अगला फोकस ये हो जाएगा। अब बात करते हैं चैलेंजेस की कि आखिर India जब जी ट्वेंटी को प्रेसाइड करेगा तो उसके सामने क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे। लेकिन दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप यहां मार्क कर लीजिए। जी ट्वेंटी के जो रेलेवेंस को यहां दिखाने के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, जी ट्वेंटी जो है वो वर्ल्ड की सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है, एटी परसेंट ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट करता है और सेवेंटी फाइव परसेंट ग्लोबल के ट्रेड को रिप्रेजेंट करता है। और इसकी जो प्रेसिडेंसी है वो हर साल अलग-अलग मेंबर कंट्रीज में रोटेट होती रहती है। ठीक है, तो एक साल के लिए यहाँ की मेंबरशिप होती है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं कुछ चैलेंजेस की जो India की प्रेसिडेंसी के सामने आने वाले हैं। इसमें सबसे पहला जो चैलेंज है वो है डेट सस्टेनेबिलिटी। अब इसका जो बैकग्राउंड है डेट सस्टेनेबिलिटी का, वो स्टार्ट होता है जी ट्वेंटी के दो हज़ार बीस वाले सम्मेलन में, क्योंकि यहां पर क्या किया था, जी ट्वेंटी कंट्रीज ने एक कॉमन फ्रेमवर्क बनाया था डेट सस्टेनेबिलिटी को लेकर। ठीक है, अब इसका मतलब क्या होता है? देखिए, डेट सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कि एक कंट्री बिना किसी सपोर्ट के अगर अपने ऋण को वापस करने में सक्षम है तो हम ये बोलेंगे कि वो कंट्री डेट सस्टेनेबल है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि वर्ल्ड लेवल पर एक प्रॉब्लम आई थी कोविड नाइनटीन, और कोविड नाइनटीन की वजह से आपने क्या किया, आपने लॉकडाउन लगाए थे। और जब आप लॉकडाउन लगाते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपकी कंट्री में प्रोडक्शन कम हो जाता है और आपकी जो ग्रोथ है वो कम हो जाती है। और ग्रोथ कम होगी तो गवर्नमेंट के पास जो रेवेन्यू है वो भी कम आएगा, और जब गवर्नमेंट के पास रेवेन्यू कम आएगा तो इस प्रकार के टैक्स में डिफॉल्ट होते हैं, सॉरी टैक्स में नहीं, आपके डेट में डिफॉल्ट होने लगते हैं। अब India के सामने जब इतनी बड़ी प्रॉब्लम आएगी प्रेसिडेंसी को लेकर, तो देखना यह है कि India कैसे इस प्रॉब्लम को टैकल करता है, कैसे इस कॉमन फ्रेमवर्क के लिए और कंट्रीज को एग्री करवाता है। तो पहला चैलेंज हो गया ये। उसके बाद अगर दूसरे चैलेंज की बात करें तो दूसरा चैलेंज है कोविड नाइनटीन ने जो पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को इंपैक्ट किया है, उस इंपैक्ट को आप कैसे टैकल करेंगे और कैसे उन इकोनॉमीज को वापस से ग्रोथ के ट्रैक पर लेकर आएंगे। ठीक है, इसके बाद तीसरी जो प्रॉब्लम बन रही है वो है रशिया यूक्रेन वॉर। और रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से पूरे वर्ल्ड में तीन प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। पहली प्रॉब्लम है फूड क्राइसिस की, ठीक है। अब देखिए फूड क्राइसिस क्यों हो रहा है, क्योंकि रशिया के द्वारा फर्टिलाइजर का एक्सपोर्ट किया जाता है जो कि यूक्रेन रशिया वॉर की वजह से काफी महंगा हो चुका है। अब फर्टिलाइजर अगर महंगा होगा तो किसानों को महंगे मूल्य पर वो मिलेगा, और किसान अगर महंगे मूल्य पर खरीदकर फर्टिलाइजर को इस्तेमाल करेंगे तो ऐसे में उनकी प्रोडक्शन की लागत बढ़ जाएगी और अल्टीमेटली अनाज की कीमतें आपको बढ़ती हुई दिखाई देंगी। इससे क्या होगा, इससे पॉवर्टी बढ़ेगी और हंगर जैसी प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो एक तो ये हो रहा है। दूसरा, इस वॉर की वजह से एनर्जी क्राइसिस भी है। अब यहां पर एनर्जी क्राइसिस क्यों हो रहा है, देखिए इस वॉर की वजह से ना क्रूड ऑयल के प्राइसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, और क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे तो ऐसे में आपका जो प्रोडक्शन है वो महंगा हो जाएगा, लोग उसको खरीदेंगे नहीं और धीरे-धीरे आपकी जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगी, ठीक है। और ग्रोथ कम होगी तो ऐसी कंडीशन में आपके लिए ये एक चैलेंज बनेगा कि कैसे आप उन कंट्रीज को ग्रोथ के ट्रैक पर वापस लेकर आते हैं। तीसरी जो प्रॉब्लम आ रही है वो है जी ट्वेंटी को एक्टिव रखना, ठीक है। देखिए प्रॉब्लम ना ये हो रही है कि पूरे वर्ल्ड पे दो खेमे बन चुके हैं। एक ऐसे लोग हैं, ऐसी कंट्रीज हैं जो रशिया को सपोर्ट करती हैं और दूसरी अमेरिका को सपोर्ट करती हैं, और यहां दोनों ही कंट्रीज एक दूसरे से बात नहीं करना चाहती। रशिया जो है वो अमेरिका के सामने बात करने में जो है हिचकिचाता है, मतलब वो सामना नहीं करना चाहता अमेरिका का, और अमेरिका ये चाहता है कि मुझे रशिया से बात नहीं करनी। तो इस तरीके से दोनों के बीच में जो ये प्रॉब्लम चल रही है ये India के लिए चैलेंजिंग बनेगा। क्यों? क्योंकि India को जी ट्वेंटी के अंतर्गत पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमिक एजेंडा सेट करने हैं। अब India ने कोई टारगेट बनाया, उस टारगेट को आप पूरी कंट्रीज से अगर फुलफिल ही ना करवा पाए तो ऐसे में आपकी प्रेसिडेंसी के सामने एक बड़ी चुनौती बनकर यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। तो ये कुछ चैलेंजेस हैं। चलिए ये टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देख लेते हैं हमारे इनिशिएटिव के बारे में। हमारा एक प्रोग्राम है टेस्ट सीरीज का I D M P three. यहाँ पर आप डेली ट्वेंटी एम सी क्यूज, दो मेंस के क्वेश्चन लिख सकते हैं, वीकली हंड्रेड एम सी क्यूज के टेस्ट दे सकते हैं, मेंस के टेस्ट, करंट अफेयर्स के टेस्ट दे सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी में आपको यहाँ मटेरियल मिलेगा और हर महीने दो जूम के सेशंस भी मेंटरशिप के लिए प्रोवाइड किए जाएंगे। एक हमारा फाउंडेशन कोर्स है प्रारंभ नाम से, आपको यहाँ पर, अ, वेल प्लान शेड्यूल मिलेगा, N C E R T, prelims, mains, C SAT के वीडियोस मिलेंगे और 21 बुकलेट्स आपके घर पे प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। इन बैचेस में एडमिशन लेने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक करके, अ, वहां एनरोल कर सकते हैं। ये दोनों ही batches Hindi medium and English medium के लिए हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट इशू समझते हैं। नेक्स्ट इशू है presence of Chinese troop in Sri Lanka. देखिए श्रीलंका में अगर चाइनीज ट्रूप हैं तो India को इससे क्या समस्या है, ये चीज हमें यहां पे देखनी है। तो एक्चुअल में ये प्रॉब्लम स्टार्ट कैसे हुई, चाइना का एक शिप है युआन वांग 5। अब ये शिप श्रीलंका में रुका हुआ है और अगर ये श्रीलंका में रुका रहता है तो India के सामने निश्चित रूप से कुछ चैलेंजेस आएंगे। अब ये चैलेंजेस क्या हैं, एक एक करके इसको समझते हैं। देखिए सबसे पहला चैलेंज जो है India के लिए वो ये है कि चाइना ने इस शिप के अंदर कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट को यूज किया है जो कि सैटेलाइट ट्रैकिंग में और आईसीबीएम की ट्रैकिंग में सक्षम है। ठीक है, देखिए अब ये जो सैटेलाइट ट्रैकिंग है या आईसीबीएम ट्रैकिंग है ये India की सिक्योरिटी के लिए सीधा चैलेंज है। अब सिक्योरिटी के लिए क्यों चैलेंज है? सिक्योरिटी के लिए चैलेंज ऐसे है कि अगर आपकी एनिमी कंट्री आपके डिफेंसेस के बारे में पहले से अवेयर हो जाए, उनको वो ट्रैक कर पाए, तो ऐसी कंडीशन में वो पहले से बहुत सारी रणनीति बना सकते हैं आपसे बचाव करने के लिए। ठीक है, तो ये India की सिक्योरिटी के लिए एक चैलेंज है। दूसरा चैलेंज क्या है, चाइना के द्वारा श्रीलंका के सी रिसोर्सेस का दोहन किया जा सकता है, रिसोर्सेस का एक्सप्लॉइटेशन किया जा सकता है। अब अगर श्रीलंका के, अ, सी रिसोर्सेस का एक्सप्लॉइटेशन चाइना के द्वारा किया जा रहा है तो इससे India को क्या समस्या है? देखिए समस्या ये है कि चाइना की जो एक बड़ी पॉपुलेशन है वो डिपेंडेंट है सी रिसोर्सेस पर, मतलब ये उनकी लाइवलीहुड से जुड़ा हुआ मुद्दा है। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा, अगर उनकी लाइवलीहुड अफेक्ट होती है तो ऐसे में वो कोशिश करेंगे India में माइग्रेट करने का, तो India में माइग्रेशन की प्रॉब्लम बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? तो ये India यहां पे दूसरा चैलेंज जो है वो देख रहा है। उसके बाद अगर हम तीसरी बात करें तो तीसरी प्रॉब्लम India देख रहा है militarisation of Indian Ocean, militarisation of Indian Ocean. ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, देखिए चाइना अपने वेसल्स के थ्रू अपने ट्रूप्स को श्रीलंका में धीरे-धीरे लेकर आएगा, फिर उसको काउंटर करने के लिए India भी अपने ट्रूप्स को इंडियन ओशन में बढ़ाएगा। ऐसी कंडीशन में ये जो पूरा रीजन है उसका मिलिटराइजेशन हो जाएगा, जो अपने आप में दोनों ही कंट्रीज के लिए बेनिफिशियल नहीं होगा, है ना, क्योंकि मिलिट्री अगर आप वहां रखते हैं तो आपके रिसोर्सेज उस एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चले जाएंगे, वहीं पर सारे रिसोर्सेज जो हैं वो यूज होंगे। तो ये चीज यहाँ पे एक प्रॉब्लम के रूप में देखी जाएगी। अगली जो प्रॉब्लम है जो India को परेशान कर रही है वो है चाइना की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी। ठीक है, अब ये जो टर्म है डेट ट्रैप, ये आपको यहां पे ध्यान में रखना है। <clears throat> देखिए सर, इसका मतलब क्या होता है? चाइना की एक स्ट्रेटेजी है। चाइना सिंपली क्या करता है, सभी कंट्रीज को ज्यादा से ज्यादा बड़ी संख्या में डेट प्रोवाइड करता है। अब चाइना ऋण प्रोवाइड करके क्या करेगा, जब बड़ी संख्या में ऋण प्रोवाइड कर दिया जाता है तो कंट्री कहीं ना कहीं इस ऋण को वापस करने में विफल हो जाती हैं, वो डिफॉल्ट कर देती हैं। और जब वो डिफॉल्ट करती हैं तो चाइना उनसे सिंपली ये कहता है कि आप हमें अपनी टेरिटरी का कुछ भाग लीज पर अब दे दो, <clears throat> क्योंकि आपसे ऋण चुकाया नहीं जा रहा है तो आपको कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा। अब फिर चाइना क्या करता है, चाइना उस टेरिटरी का इस्तेमाल करता है अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ाने के लिए, ठीक है। और यही एक्चुअल में यहां पे देखने को मिल रहा है। अब देखिए, ये प्रॉब्लम श्रीलंका के साथ पहले भी हो चुकी है। श्रीलंका ने चाइना से ऋण लिया था और चाइना से ऋण लेने के बाद उसको वापस करने में विफल रहा था। तो ऐसी कंडीशन में श्रीलंका को अपना एक पोर्ट जिसका नाम है हम्बनटोटा, इसको चाइना को 99 इयर्स के लिए लीज पर देना पड़ा था, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम India यहां पे देख रहा है। अब मान लीजिए श्रीलंका के जगह प्लेस पर, श्रीलंका की भूमि पर अगर चाइना के शिप आते रहते हैं, चाइना वहां पर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी चलाएगा और धीरे-धीरे श्रीलंका को अपने ऊपर डिपेंडेंट बना लेगा। और श्रीलंका अगर उस ऋण को वापस नहीं कर पाएगा तो धीरे-धीरे वो और टेरिटरी को भी लीज पर ले लेगा और ये एक चैलेंज बन जाएगा India के लिए। और India इस पूरे के पूरे मामले को चाइना के स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की नीति से जोड़कर देखता है। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की पॉलिसी को आप एक मैप के थ्रू समझ सकते हैं, जहां पर चाइना भारत को घेरने की कोशिश करता है। यहां पर चाइना क्या कर रहा है, इंडियन ओशन के अलग-अलग पॉइंट्स पर बंदरगाहों को विकसित करने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि म्यांमार में यहां पर एक पोर्ट उन्होंने विकसित किया है। उसके बाद बांग्लादेश के चिटगोंग जो पोर्ट है उसको चाइना विकसित कर रहा है। ऐसे ही श्रीलंका के हम्बनटोटा पोर्ट को यहां पर विकसित कर रहा है। उसके बाद माले बंदरगाह को मालदीव में विकसित कर रहा है और ग्वादार को पाकिस्तान में विकसित कर रहा है। अब इससे क्या हो रहा है, ये चाइना के चारों तरफ, वो सॉरी India के चारों तरफ अपनी प्रेजेंस को धीरे-धीरे इंक्रीज कर रहा है। इसी को कहते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, ठीक है। चलिए, इसके बाद अगर हम बात करें कि India को इन प्रॉब्लम्स से टैकल करना है तो भारत को क्या करना चाहिए, सॉल्यूशन क्या है सर? देखिए सॉल्यूशन सिंपल है। फर्स्ट तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी नेबरहुड पॉलिसी में प्रोएक्टिव होना पड़ेगा।
Proactive neighbourhood first policy, ठीक है। आप अपने पड़ोसी देशों के पास जाइए, उनसे संबंधों को बेहतर करिए, उन्हें कोई सहायता की जरूरत है तो प्रोएक्टिव होकर वहां पर सहायता आप प्रोवाइड कीजिए। India ऐसा कर भी रहा है, अभी फाइनेंशियल क्राइसिस के दौरान श्रीलंका को भारत ने मदद प्रोवाइड की थी, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज आपको क्या करना है, आपको अपने रीजनल प्लेटफॉर्म को एक्टिव रखना है। अब रीजनल प्लेटफॉर्म का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको बिमस्टेक को एक्टिव रखना है, आपको क्या करना है, बिमस्टेक को एक्टिव रखना है। उसके बाद सार्क को आपको एक्टिव रखना है, यहां पर नियमित रूप से बैठकें होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। आप कोऑपरेशन बढ़ाने की कोशिश करिए अपने पड़ोसी देशों के साथ, आप उनको चाइना की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी के बारे में बताने की कोशिश करिए, तो ये आप कर सकते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप क्वाड में एक्टिवली पार्टिसिपेट करिए, क्वाड को मजबूत बनाइए और इंडियन ओशन रीजन को आ, इसमें ग्रोथ को प्रमोट करने की कोशिश करिए। आप अपने एक प्रोजेक्ट को बढ़ावा दीजिए जिसका नाम है सागर, ठीक है, सागर प्रोजेक्ट को आपको बढ़ावा देना चाहिए। उसके बाद आप यहां पर अपनी स्पेस डिप्लोमेसी को भी यूज कर सकते हैं। स्पेस डिप्लोमेसी का क्या मतलब है सर? स्पेस डिप्लोमेसी का मतलब है आप अपने पड़ोसी देशों के लिए सैटेलाइट का निर्माण कर सकते हैं और उन्हें आकाश में प्रक्षेपित कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटेजीज आपके द्वारा अपनाई जा सकती हैं। इसके अलावा आप श्रीलंका में पर्टिकुलर क्या कर सकते हैं, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करिए। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को प्रमोट जब आप करेंगे, वहां पर IT companies को खोल दीजिए। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो, तो इनसे क्या होगा, इनसे आप वहां पर रोजगार के नए अवसर जनरेट कर पाएंगे। और जब आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होने की वजह से वहां के जो यूथ हैं उनका इंक्लिनेशन किसकी तरफ होगा, उनका इंक्लिनेशन India की तरफ होगा और वो India की पॉलिसीज को सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा एक वे फॉरवर्ड सॉल्यूशन है इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए। तो ये हमारा मुद्दा था श्रीलंका में चाइनीज ट्रूप्स वाला। इसके बाद आगे समझते हैं यूके के इकोनॉमिक क्राइसिस को। देखिए रिसेंटली हो क्या रहा है यूके में, यूके की मुद्रा डॉलर के मुकाबले काफी तेजी से नीचे गिर रही है, है ना। अब हम पहले से ये पढ़ चुके हैं कि अगर आपकी मुद्रा का डिवैल्यूएशन होता है तो इससे आपके देश में इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी और आपका जो इंपोर्ट है वो महंगा हो जाएगा, ठीक है। और इसकी वजह से आपकी जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगी, ठीक है। और रिसेंटली हम यूके में यही चीज विटनेस कर रहे हैं, हम यही चीज देख रहे हैं कि वहाँ पर जो इन्फ्लेशन है वो टेन परसेंट हो गई है, मतलब ये रन अवे इन्फ्लेशन को डिनोट कर रहा है। रन अवे इन्फ्लेशन का मतलब है जब इन्फ्लेशन टेन परसेंट या उससे ऊपर निकल जाए, तो ये प्रॉब्लम यूके में देखी जा रही है। अच्छा, ये प्रॉब्लम हो क्यों रही है, ये चीज हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है। देखिए, प्रॉब्लम का जो मेन रीजन निकल के आ रहा है वो सबसे पहला तो ये है कि पूरे वर्ल्ड को कोविड नाइनटीन ने अफेक्ट किया था। कोविड नाइनटीन के दौरान यूके में भी लॉकडाउन लगाए गए थे, तो इनकी जो इकोनॉमी है ना वो यहां से स्लो डाउन तो होने लगी थी, लेकिन प्रॉब्लम इंक्रीज कब हो गई? प्रॉब्लम इंक्रीज हो गई रशिया यूक्रेन वॉर के बाद। कैसे? रशिया यूक्रेन वॉर ने यहां पर सबसे पहले तो फूड के प्राइसेस को बढ़ा दिया, और ब्रिटेन के द्वारा फूड का एक मेजर कंपोनेंट जो है वो इंपोर्ट किया जाता है। दूसरी चीज, यहां जो एनर्जी है उस पर भी आपका कंजम्पशन ज्यादा बढ़ गया, उस पर आपको ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। देखिए, एक तो आपकी करेंसी डिवैल्यूएशन हो रही है, दूसरा आपको अब एनर्जी सिक्योरिटी के लिए अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। इसके बाद इन प्रॉब्लम से निपटने के लिए जो यूके की न्यू प्राइम मिनिस्टर बनी है उन्होंने कुछ पॉलिसी में चेंजेस किए। पहला पॉलिसी चेंज उन्होंने किया इनकम टैक्स को कम करना, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि हमारे देश में जो हाई अर्निंग करने वाले लोग हैं उन पर हम इनकम टैक्स के रेट को कम कर रहे हैं। इनकम टैक्स के रेट को कम करने से आपके पास पैसा ज्यादा बचता है। जैसे अगर आपकी सैलरी है एक हजार रुपए और टैक्स देने के बाद आपके पास नौ सौ रुपए बचते हैं, ठीक है, आ, मैं यहां पे लिख देता हूं, मान लीजिए आपकी सैलरी एक हजार रुपए है और टैक्स देने के बाद आपके पास नौ सौ रुपए बच रहे हैं। गवर्नमेंट ने टैक्स रेट को कम कर दिया, तो कम करने के बाद अब आपके पास कितने बचेंगे? आपके पास नौ सौ पचास रुपए बचेंगे। ये जो एक्स्ट्रा पचास रुपए की बचत दिखाई दे रही है इसको आप कहीं ना कहीं यूज करने की सोचेंगे, है ना, और इससे क्या करेंगे आप डिमांड को इंक्रीज करेंगे, और जब डिमांड आपकी बढ़ती है तो कंपनी उस डिमांड को पूरा करने के लिए अपना प्रोडक्शन बढ़ाती है, और कंपनी प्रोडक्शन बढ़ाती है तो आपके देश में दोबारा से ग्रोथ देखने को मिलती है। तो इस स्ट्रेटजी के लिए यूके के प्राइम मिनिस्टर ने अपनी इनकम टैक्स के रेट को कम कर लिया। लेकिन इससे एक और प्रॉब्लम होगी जो आप ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, वो प्रॉब्लम है लिक्विडिटी।
क्योंकि अगर आप लोगों के पास ज्यादा पैसा छोड़ते हैं, जैसे पचास रुपए एक्स्ट्रा यहां पे बन रहे थे, तो लोगों के पास जब ज्यादा पैसा आएगा तो ज्यादा डिमांड होती है और लिक्विडिटी ज्यादा होती है, तो ऐसे में इन्फ्लेशन भी हाई हो जाती है। इसीलिए इस स्टेप को ब्रिटेन में काफी क्रिटिसाइज किया गया। दूसरा, उन्होंने पॉलिसी डिसीजन क्या लिया था, उन्होंने कॉर्पोरेट टैक्स को बढ़ाने का डिसीजन लिया। ठीक है, अब कॉर्पोरेट टैक्स को अगर आप इंक्रीज करते हैं तो इसका इंपैक्ट सीधे आपके देश में काम करने वाली कंपनीज पर होता है। तो फॉर एग्जांपल अगर कोई कंपनी सौ रुपए का कोई सोप बना रही है, मान लीजिए साबुन बना रही है, ठीक है, अब अगर आपने उस पर टैक्स बढ़ा दिया तो ये साबुन की कीमत कितनी पहुंच जाएगी, ये एक सौ बीस रुपए हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपने बीस परसेंट का टैक्स इस पर लगा दिया, तो अब ये जो टैक्स का इंपैक्ट है ये अल्टीमेटली कौन पे करेगा, आपके लोग ही पे करेंगे, आपके सिटीजन पे करेंगे। तो इसलिए भी इस स्टेप को यहां पर ब्रिटेन में क्रिटिसाइज किया गया। अब हम बात करते हैं, ये तो हो गई प्रॉब्लम की बात कि आखिर ये प्रॉब्लम ब्रिटेन में आ क्यों रही है। अब अगर बात करें कि India पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो India पर दो तीन इंपैक्ट पड़ेंगे। इंपैक्ट ऑन India, देखिए सबसे पहला इंपैक्ट यहां पर क्या होगा, सबसे पहला इंपैक्ट होगा इकोनॉमिक। इकोनॉमिक इंपैक्ट कैसे? देखिए दोनों ही देशों के बीच में जो व्यापार होता है ना, उसमें India हमेशा ट्रेड सरप्लस में रहता है। अब ट्रेड सरप्लस का मतलब है कि India ब्रिटेन को एक्सपोर्ट ज्यादा करता है और ब्रिटेन से इंपोर्ट कम करता है, तो इससे India को बेनिफिट है। लेकिन जब वहां पर इतना बड़ा क्राइसिस आया हुआ है तो हमारा एक्सपोर्ट जो हो रहा है ब्रिटेन में, उस एक्सपोर्ट में भी गिरावट देखी जाएगी, तो इससे भारत के ट्रेड जो डेफिसिट है उस पर भी इंपैक्ट पड़ेगा। ओके, पहला इंपैक्ट तो हो गया ये। दूसरा इंपैक्ट जो पड़ेगा वो है इन्वेस्टमेंट को लेकर। देखिए ब्रिटेन ने सत्तर मिलियन यूरो India को देने की बात कही थी, और वो भी रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, ठीक है। लेकिन अगर ब्रिटेन, ब्रिटेन में इतना बड़ा क्राइसिस रहेगा तो इस ऑब्जेक्टिव को पाना विफल हो जाएगा, तो ये एक India के लिए प्रॉब्लम बनेगी। और तीसरी प्रॉब्लम ये है कि ब्रिटेन इंडियन ओशन क्षेत्र में एक रीजनल पावर भी है। रीजनल पावर कैसे है? क्योंकि इनकी नेवी फैसिलिटी इंडियन ओशन में मौजूद है। जैसे ब्रिटेन की एक नेवी फैसिलिटी यहां पर है बहराइन में, उसके बाद एक नेवी फैसिलिटी ओमान में है, एक नेवी फैसिलिटी केनिया में है, और सिंगापुर में भी है। तो ऐसे में अगर ब्रिटेन में फाइनेंशियल क्राइसिस आता है तो वो अपने इन महत्वपूर्ण नेवी केंद्रों पर ध्यान नहीं दे पाएंगे, और अगर यहां पर आपकी मिलिट्री प्रेजेंस कम होती है तो ऐसी कंडीशन में इस पूरे के पूरे क्षेत्र में जो समुद्री डकैतियां हैं, पायरेसी है, उसकी प्रॉब्लम, अ, जो है बढ़ जाएगी और इसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं आपको India पर भी देखने को मिलेगा। ये जो क्षेत्र है ये थोड़ा सा अस्थिर भी हो सकता है। तो ये एक प्रॉब्लम India के ऊपर इसका इंपैक्ट के रूप में देखी जाएगी। तो ये हमारे इश्यूज थे इस वीक के। मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ न्यू इश्यूज के साथ। Thank you so much.